गाय का गोबर जो होता है वो कोहिनूर हीरे से भी ज़ादा मेहंगा होता है। एसी बचकानी, जूटी, अंसाइंटिफिक बाते करते हैं तो क्या उन्हें डर नहीं लगता था कि वो एक्सपोज हो जाएंगे, लोग उन पर हसेंगे, अरे वोट तो देना दूर की बात है, उन्हें चपल की माला लोग पहनाएंगे, उनकी गद्दी उनसे चिंच जाएगी पावर की मिना उनका अस्तित्व खतम हो जाएगा और उसके बाद, बास बास एरिटर, तुम तो एमोशनल हो गया है, कभी ऐसा रजहा हुआ राजनेता देखा है, जिसने सुईसाइट कमिट किया है, ऐसे नहीं होते हैं, एमोशनल तो मैं था, नादान तो मैं था, लोजिक नेता नहीं, मुर्ख तो मैं था, नेता अगर्ण अपने constituentsई अपने voter को भली भाती जानते हैं, भली भाती पहचानते हैं, और जब ये सब बोल रहे होते हैं, जो हमें अनाप शनाब लगता है, वो अपने voter से बात कर रहे होते हैं, आप और हमसे उनको कोई फरक नहीं दो चार जो बाकी हैं उनका गला गोटा जा रहा है फाइव ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं चलो ये बताना तो मुश्किल है इसका जवाब तो डॉक्टर संबित पात्रा के बाज भी नहीं है लेकिन अगर ग्रामीन इलाकों में जाकर 14-18 साल के नौजवानों से ये पूछो कि अरे 5 ट्रिलियन तो छोड़ो 50 लाग दे छोड़ो 500 divided by 7 कितना होता है तो आधे से जाधा इस सवाल का जवाब नहीं दे पाएंगे इतनी बेसिक मैट्स क्लास 3 क्लास 4 में पढ़ाई जाती है यहीं नहीं रूरल इंडिया में 14-18 साल के नौजवान घाड़ी में समय देखना स्केल का प्रॉपर तरीके से इस्तमाल करना अपने रीजनल लैंगवेज में क्लास 2 की टेक्स्ट बुक पढ़ना यह बेसिक काम करने में भी सक्षम नहीं है यह वो 14-18 साल के नौजवान है जो इंडिया की डेमोग्राफिक डिविडिन्ट है यह वो नौजवान है जो वर्कफोर्स में कल आएंगे जॉब मार्केट में जॉब ढूंडेंगे और भारत को दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा एकानमी बनाने में एक एहम रोल प्ले करेंगे लेकिन A.S.E.R. Annual Status of Education Report ने कुछ चौका देने वाले खुलासे किये हैं जिनका अगर हमने तुरंट सुधार नहीं किया तो डेमोग्राफिक डिविडिन्ट तो छोड़ो एक नाखतम होने वाला Unemployment Nightmare बनने वाला है पाँच ट्रिलियन डॉलर एकानमी का लक्ष तो और भी दूर होता रहेगा अगर इन फाइंडिंग्स पर हमने अभी गोर नहीं किया पहले Good News से शुरू करते हैं A.S.E.R. ने पाया कि ग्रामीन इलाकों में जादा बच्चे सेकंडरी एजुकेशन के लिए दाखिला ले रहे हैं पैंडमिक की मार खाने के बावजूद पैरेंट्स बच्चों को वापस पढ़ाई के लिए स्कूल भेज रहे हैं और पिछले सालों की तुलदा में आज के डेट में भारत में जादा से जादा बच्चे स्कूल जा रहे हैं इन्रोल्मेंट इस एट इस हाइस्ट एवर ये अच्छी बात है लेकिन ठीक जैसे देश की जीडीपी बढ़ने का मतलब ये नहीं होता है कि आपकी और मेरी आए इंकम आटोमेटिकली बढ़ जाएगी वैसे ही स्कूल जाने से शिक्षा और लर्निंग की गैरेंटी नहीं है और ये सर्वे कुछ चौका देने वाली फैक्ट्स बताती है AACR का सर्वे सिविल सुसाइटी और्गनाइजेशन प्रथम काफी समय से कराती आई है और इस बार फोकस ग्रुप था 14 से 18 साल के युवक 28 डिस्ट्रिक कबर किये गए 26 राज्यों में करीबन 35,000 स्टूडेंट्स को परखा गया है उनसे सवाल पूछा गया है अब आप यह बोल सकते हैं कि पूरे देश को तो नहीं लेकिन 35,000 स्टूडेंट्स का आकड़ा रूरल इंडिया में ये काफी बड़ा सर्वे आप इसको मान लीजिए सर्वे ने पाया कि 87% ग्रामीन नौजवान 14-18 साल के रेंज में किसी न किसी एजुकेशनल इंस्टूशन में एन्रोल्ड है 14 साल की उमर में एन्रोल्मेंट रेट 96% है ये बहुत अच्छा अकड़ा है लेकिन 18 साल तक आते आते ये इन्रोल्मेंट रेट 70% के नीचे चले जाती है इसके पीछे सिर्फ सरकारी नहीं बहुत सारे फैमिली प्रेशर्स भी हो सकते हैं इसी AACR रिपोर्ट ने पाया कि बच्चों के फाउंडेशनल स्किल्स जो होते हैं बेसिक स्किल्स वो काफी लडखडा रहे हैं 14 से 18 साल के बच्चे ग्रेट 2 लेवल टेक्स्ट नहीं पढ़ पाते हैं ग्रेट 5 लेवल मैच्स नहीं सॉल्व कर पाते हैं यानि इनमें से इनी बच्चों में से आधे युवक, लेबर फोर्स या कोई स्किलिंग प्रोग्राम जॉइन करने के लिए भी सक्षम नहीं है कि आप उन्हें ट्रेन कर पाओ सिर्फ 42.7 परसेंट छात्र अंग्रेजी के सेंटेंसेस पढ़ पाते हैं बेसिक सेंटेंसेस पढ़ पाते हैं उनमें भी एक चोता ही पढ़ा क्या? उसका मतलब आपको नहीं बता पाएंगे मैट्स का हाल और भी खराब 58 परसेंट छात्र सिंपल थ्री डिजिट आकड़ा का सिंपल डिविजन नहीं कर पाते हैं तो आप बताईए आगे जाके ये छात्र अरे काम तो छोड़िए अपने पैसों को कैसे संभालेंगे और इसी का फाइदा दूसरे लोग उठाते हैं इसी लिए स्कैम्स होते हैं तो ये जो रूरल इंपाव्मेंट की बात होती है लोगों की हक की बात होती है जिसके बारे में नेता टाइप लोग बड़ी-बड़ी डिंगे हांका करते हैं वो एक्चुली जमीन पे होगा कैसे? अच्छा चलिए पढ़ाई लिखाई की बाते छोड़ते हैं हो सकता है कि बच्चे स्ट्रीट स्मार्ट बन रहे हो टेक्स्बुक स्मार्ट नहीं है, स्ट्रीट स्मार्ट है तो सिंपल लाइफ कैलकुलेशन करने में कितने बच्चों को दिक्कत आती है 45% ये जो नौजवान है वो ये नहीं बता पाए कि एक बच्चा कितनी देर के लिए सोया उनको सोने का टाइम बताया गया तो vocational education important है डिग्री नहीं, कम से कम नौकरी के अफसर तो जरूर मिलेंगे लेकिन उसके लिए भी basic education की एक दरकार होती है जैसे एक task में 40% नौजवान जिनने सर्वे किया गया वो ठीक से scale तक का इस्तमाल नहीं कर पाए जीरो से मापने को बोला तो माप लिया इतना था कि 14 से 18 साल के नौजवान क्या class 3-4 वाला काम कर सकते हैं उतने level की understanding दिखा सकते हैं बने इतना base level पर इतना सरल level पर ये एक सर्वे किया गया तब जाकर ये हालत है दुख की बात ये है कि इसके बारे में टीवी पे 9 बजए आपको चीखने चिलाने वाले डिबेट नहीं सुनने में को मिलेंगे कोई ड्रग दो ड्रग दो ड्रग दो वाला anchor ये नहीं पूछेगा कि अगर बच्चे स्कूल में और भी जादा टाइम बिता रहे हैं हमारे देश में गरामीन इलाकों में कोविट के बाद भी बच्चे स्कूल वापस आए हैं तो उनका डबा इतना गोल क्यों है ये एजुकेशन की जो चुनोती है आज हमारे सामने वो किसी एक पार्टी या किसी एक सरकार की देन तो है नहीं और अगर देश में एजुकेशन और उसके बाद बेरोजगारी के समस्या को सुलजाना होगा तो पहले तो ये मानना होगा कि भाया समस्या काफी गंभीर है ये नहीं कि हाँ हम आ गए हैं हम तीसमार खान हैं हमने प्रॉब्लम सुलजा दिया है हमने सब कुछ सुलटा दिया है हाला कि भक्त मंडली में ऐसे लोग भी बैठे हुआ है जो ये बात भी मान लेंगे लेकिन अगर कोई भी सरकार ये बात को ठान ले कि भाया इस प्रॉब्लम को हम सॉल्फ करेंगे अगर सरकार ऐसी मंचा रखे तो पॉसिबल है अरे सरकार मंचा रखती है तो लोग ताली थाली बजाने लगते हैं मंचा रखती है तो विशाल नए बिल्डिंग्स खड़े कर देती हैं मन्शा है तो vaccination program कुछी हफ्तों में महीनों में सफल हो जाता है तो अगर सरकार चाहे तो इसका समधान हो सकता है सवाल ये है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि सरकार चाहती ही नहीं है कि नेतागण ये चाहते है कि लोग अनपढ ही रहे जाहिल ही रहे अरे भाई हो सकता है उनका प्लान ही हो कि गद्दी में रहने का यही प्लान है क्योंकि अगर लोग पढ़ लिख गए तो फिर सवाल पूछने लगेंगे अब दो-चार सवाल पूछने लगेंगे तो नेता टाइब लोग को तकलीफ होने लगेगी कुछ नेता लोग तो ये बयान भी दे चुके है केरला का आप एक्जामपल देख लीजिए कि हम क्या कर सकते हैं लोग इतने पड़े लिखे हैं अब आप बोलोगे कि यार क्या देशभद क्या इशू लेकर आज तुम आ गए हो रूरल इंडिया में एजूकेशन क्राइसिस है तो ये तो हमें मालूम है इससे हमें क्या फरक पड़ता है हमारे लिए तो सब चंगासी है हम तो अपने SUV और कर रहे हैं अगर आप भी ऐसा सोचते हो तो गलत सोचते हो चलिए देश के लिए नहीं अपने स्वार्थ के लिए ये दो पॉइंट सुन लीजिए कि आप पर फरक कैसे पड़ता है एकनॉमिकली और पुलिटिकली हम अकसर सोचते हैं कि डेमोग्राफिक डिविडेंट होने से जनसंख्या सिर्फ होने से चलो मेक इन इंडिया एक कारिक्रम उसकी उपर लगा देने से युवाओं को नौकरी मिल जाएगी इंडिया मैनिफैक्चरिंग हब बन जाएगा और पूरा देश आगे बढ़ने लगेगा हम मैनिफैक्चरिंग हब अफ दे वर्ड बन जाएगे तेकिन हम भूल जाते हैं कि कोई भी MNC आरे छोड़ी MNC छोड़ी है देश की कोई कंपनी अगर फैक्टरी बठाने से पहले वो देखती है कि फंडिंग कैसा है, मार्केट कैसा है लोगों की बाइंग पावर है की नहीं है सोशल कंडिशन कैसे है, पोलिटिकल क्लाइमेट कैसा है अगर क्वालिटी ही नहीं है तो फैक्टरी नहीं लगेगी कोई इंवेस्मिन्ट नहीं होगा और जब तक लोगों के पास پैसे नहीं होंगे, तो उनकी बाइंग पावर नहीं होगी, अगर बाइंग पावर नहीं होगी कि अगर airlines, airport, यहां तक की part of the airport security को आप private players के हाथों में दे दोगे, सब कुछ बेच-बाच दोगे, और basic monitoring तक भी नहीं करोगे, तो क्या होता है? दिल्ली में fog के बीच में runway maintenance चल रहा था, Indigo Airlines पर ये इल्जाम है कि भाईया वो दबा के अपनी monopoly चला रही है, स्पाइस जेट में passenger को toilet में बंद होका travel करना पड़ा, और उसके बाद passenger को बोलने का भी हक नहीं, तो फिर किस रूप में घुसा निकला, एप पाइलेट को ही जहां पर मार दिया, अब यही सोचिये हालत क्या हो रही है rural areas में, कि जब सरकार अपनी मनमानी करती है और बोलने के लिए कुछ और कोई नहीं होता है, कोई institutional system नहीं होता है या फिर कोई खड़ा नहीं होता है, MSP का example ले ले जिए, जब वो किसानों को मिलता नहीं है, और उनके उपर privatization सरकार थोपने की कोशिश कर रही है, जिसके खिलाफ farmers अपनी आवाज उठाने की कोशिश कर रहे हैं, जनता भाईया जब तक educated नहीं है, उसे दबाना और आसान होता है, इसलिए शायद सरकार जेनियों से खासा नाराज भी रहती है, lack of education से एक तरफ social और दूसरे तरफ political दबाव बढ़ता ही है, और जो तानशाह होते हैं, वो और भी अपना दबदबा बना सकते हैं, लेकिन unemployment और unemployability दोनों ही एक बहुत ही cut-in problem है, जो की एक output है इसी uneducation का, lack of education का, और unemployability क्या होता है, यह अपने आप में ही एक subject है, जिसके बारे में हमने एक episode बना के रखा है, कि सोच लीजे कल भर्मार आ जाती है नौकरी के हमारे देश में, हमारे पास लोग नहीं होंगे वो नौकरियों को भरने के लिए, लेकिन किन्तु परंतु solution है, अगर सारे parties मिलकर काम करें तो हो सकता है, एक solution निकलाए, अमेरिका में इसे bipartisan issue कहते हैं, बाकी मुद्धों पर हम एक दूसरे का गलाद अबाएंगे, लेकिन जब बड़े मुद्धे आते हैं, जैसे COVID हो, या टैकसेज हो, या सिविल राइट्स हो, ऐसे मुद्धों पर सारी parties एकमत होकर काम करती हैं। सबसे बड़ी problem, गरामीन इलाकों में, स्कूल्स को छोड़ कर भी, जो कि एक प्रॉब्लम ओविसली है, कि स्कूल्स अच्छे नहीं हैं गरामीन इलाकों में, लेकिन उसको अगर हम अच्छा कर भी दें, नौजवानों को घर के कामों में भी हाद बटाना होता है, तो ASER रिपोर्ट ये कहती है, कि हमें इस बात को मंदे रज़र रखते हुए, मोबाइल फोन का इस्तमाल करके, एजुकेशन को और आसान और फ्लेक्सिबल और मोबाइल बनाना होगा, जैसे वर्क फ्रॉम हो चुका है, वैसे S.F.H., स्कूल फ्रॉम होँम, कभी स्कूल, कभी घर, कभी मोबाइल से एजुकेशन, कभी क्लास्रॉम में एजुकेशन, हाइब्रिड मॉडल, क्योंकि फोन तो सब के पास है, 90 प्रतिशत से जादा लोगों के पास फोन है, लेकिन प्रॉब्लम यहां भी एक है, जिसका AASER ने भी उसको अपने रिपोर्ट में मेंशन किया है, कि मोबाइल फोन का जो इस्तमाल हो रहा है, चाहे वो अर्बन हो या रूरल एरियाज में हो, वो शिक्षा के लिए नहीं मरोरंजन के लिए दबा के हो रहा है, तो इस ट्रेंड को भी चेंज करना होगा, टेक्निकल एंड वोकेशनल एजुकेशन पर बहुत ही जादा ध्यान देने की जरूरत है, कोई चांस ही नहीं है कि सारे डिग्री धारियों को नौकरी मिल सके, शरम की बात तो यह है कि हमें 100 बिलियन डॉलर का सामान चाइना से इंपोर्ट कराना होता है, जबकि वो हमारी जमीन में घुजने की कोशेश कर रहे हैं, गालवान पर हमारे उपर हमला कर रहे हैं, लेकिन सीखने वाली बात यह है अपने दुश्मनों से भी, कि अपने डेमोग्राफिक डिविडेंट का फाइदा उठा कर, वोकेशनल एजुकेशन एंड ट्रेनिंग सिस्टम्स के जरिये, चाइना ने अपने लेबर फोर्स को अपग्रेट किया था, और दुनिया का मैनिफैक्चरिंग हब बन गया, इसलिए नहीं सिर्फ कि उसके पास पॉपुलेशन थी, इसलिए क्योंकि उसके पास ट्रेन्ड पॉपुलेशन थी, AACR रिपोर्ट खुद कहती है कि हमें इस डिरेक्शन में अभी बहुत जादा काम करना है, अब इस रिपोर्ट के खुद से दो नतीजे हो सकते हैं, या तो अकसमात सरकार ये बात समझ जाए कि कोई भी रिपोर्ट जो सत्य की तरफ इशारा कर रही है, वो सोरोस या गांधी ने नहीं बनाई है, वो साफ जमीनी हाकीकत दिखा रही है, अगर इतनी सी बात समझ में आ जाए, तो बहुत सुधार हो सकता है आने वाले सालों में, सिर्फ थोड़े फोकस की जरूरत है, पूरा गेम बदल सकता है, दूसरे देशों ने बदला है, दूसरे देशों ने ये काम किया है, आप छोटे साउथ कोरिया के एक्जामपल ले लीजे, या मैसिफ चाइना के एक्जामपल ले लीजे, स्केलिंग में भी ये पॉसिबल है, लेकिन हो सकता है कि इस रिपोर्ट को भी एंटी नेशनल, सोरोस फंडेट कहेके जुटला दिया जाए, इस रिपोर्ट पर भी सवाल खड़े कर भी जाए, नीचे मने वैसे लिंक दिया हुआ है, इस रिपोर्ट के उपर भी सवाल है, मेजर्मेंट स्टैंडर्ड्स गलत है, ये रिपोर्ट नहीं है, ये सही नहीं है, ये आक्ती नहीं है, हो सकता है कि कुछ भी ना बदले कि गरामीन पाटशालाओं की हालत जो अल्रेडी बत्तर है वो बत्से बत्तर और हो जाए और बच्चे सोशल मीडिया पर केफ और खत्रे में है यूफ और अस वर्सिस देम और जहां तक मैट्स की बात हो तो 80-20 का रेशियो ही खूब समझ ले ऐसे रिपोर्ट्स का और ऐसे एक्सपर्ट्स का पिस काम इतना होता है कि हमें आगा करें कि गाड़ी पत्री से उतर रही है अब उसके बाद जनता जनारधन है उसके सामने आज तक किसकी चली है एक साल पहले भी हमने स्टार्ट अप कोलाप्स के बारे में आपको आगा किय था, एपिसोड बनाया था, खुब गालिया पड़ी थी, एक साल पहले हमने पूछा था, कि वोई बॉयकॉट चायना का क्या हुआ भाई, फिर गालिया पड़ी, एक साल पहले बाइदर वे, वाइड लाइफ एक्सपर्ट्स ने ये चीता इंपोर्ट का प्लान को इंप्रैक् अब जब टप टप करके सारे चीता मर रहे हैं तो बिल्कुल सरनाटा हो गया है, सवाल ये है कि अगर गाली की खुराक से और बॉयकॉट कैमपेंज से ही, अगर हम एक शिक्षित देश बन जाते, अगर पांच ट्रिलियन डॉलर जीडिपी बन सकते, तो कपके बन चुके हो इस सेंट्रल गवर्मेंट ने प्रेस्टिजिस सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च का एफसी आरे लाइसेंस छीन लिया, बेसिकली उसको अपाहिज बना दिया उस इंस्ट्यूशन को जो दो-चार सवाल पूछ लेता था, और हिंदुत्व वाच के अकाउंट को सस्पेंट कर इंडिया में जो की क्राइम और जो हेट क्राइम्स कवर करता था, अब कोई भी कटिन सवाल पूछे, उसे खामोश कर दो, हो सकता है कि प्रथम और्गनाइजेशन के साथ भी ऐसा हो, भाई ये सच दर्शाने के लिए कि रूरल एजुकेशन की हालत क्या है, उसके बाद हो स सच दिखाया है, जो WhatsApp University के स्टूडेंट्स नहीं है, उन्होंने इस सच को सपोर्ट भी किया है, और आशा करता हूँ कि आगे भी 2024 में और इस critical year में आप ये सपोर्ट दिखाते रहोगे, इस सपोर्ट दो तिन तरीकस आप दिखा सकते हैं, एक तो सबसे पहले नीचे जाकर स सब्सक्राइब बटन दबाईए, अभी भी 50% लोग जो regularly हमारे एपिसोड देखते हैं, वो सब्सक्राइबर्स नहीं है, थोड़ा काम और अच्छा लगता है, ज़रूर बनिए एक patreon member on patreon.com slash the deshbakt, नीचे मैंने link दिया हुआ है, आप एक annual member भी बन सकते हो, और तीसरा तरीक है कि कड़क मर्च हमारा जो मर्च लाइन है, इंडिया's first socially and politically aware satire t-shirts, आप t-shirts या sweatshirts वो भी खरीद सकते हैं उन कड़क मर्च, many thanks for the support, देखभक्त के episodes आते रहेंगे.